Hello guys, welcome back to Dear Car. तो फाइनली आज हमारे पास अवेलेबल है ऑल न्यू 2024 Mahindra XUV 3XO का top of the line variant. जैसे कि आप देख सकते हो ये Top model मैं आपके सामने लेके आया हूँ AX7L। तो गाड़ी यहाँ पे आपको टोटल नाइन वेरिएंट में मिलेगी, M X one, M X two, M X two pro, M X three, M X three pro, A X five, A X five luxury, A X seven, फिर आपका ए एक्स सेवन लग्जरी आ जाएगा। तो भाई ये top of the line variant है। इसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, पूरे फीचर्स मैं इस वीडियो में आपके आपको बताने वाला हूं, तो एंड तक जरूर देखिएगा। फीचर्स का बताना मेरा काम है और वीडियो को एंड तक देखना आपका काम है। तो ये आपके सामने सिट्रॉइन येलो कलर खड़ा हुआ है और टर्बो में है ये वेरिएंट। तो आइए इसका full detail walk around review करते हैं। तो three XO three double O और ये आपके सामने 2024 का फर्स्ट जनरेशन फेसलिफ्ट वेरिएंट आप देख रहे हैं। प्राइस स्टार्ट होती है 7.49 लाख रुपीस से और इसकी Top model की कीमत है 15.49 लाख रुपीस। इसमें आपको लेवल टू एडैस मिल जाता है, 360 डिग्री कैमरा मिल जाता है, इसमें आपको तीन ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं, जिप जैप जूम, और इसमें आपको तीन स्टेयरिंग मोड्स मिल जाते हैं, कंफर्ट, स्पोर्ट्स और नॉर्मल, और तीन इंजन ऑप्शन मिलते हैं इसमें आपको, दो पेट्रोल और एक डीजल इंजन। और इस Top model में आपको हरमन कार्डन का स्पीकर मिल जाता है, सेवन स्पीकर का म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है, थ्री एट्टी वाट का। नासिक में असेंबली होती है थ्री एक्सो की और प्रताप बोस जी ने इसको डिज़ाइन किया है। तो डिज़ाइन आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये आप देख सकते हैं कलर ऑप्शन भी काफ़ी अच्छे अच्छे अवेलेबल है, वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। एट सिंगल टोन मिलेगा और एट मोनोटोन कलर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। और इसमें सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसमें आपको स्काई रूफ मिल जाती है Top model में, जो कि अदर सेगमेंट में नहीं मिलती है। तो ये आप चेकआउट कर सकते हैं। तो फटाफट से वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, एक एक करके सारे फीचर्स मैं बताने वाला हूँ। तीन साल या फिर अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है, थ्री ईयर का फ्री रोड साइड असिस्टेंट मिल जाता है। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट लुक से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक एलईडी हेडलैम्प्स वगैरह यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, फॉग लैम्प भी मिल जाएगा। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं Top model में आपको फॉग लैम्प देखने के लिए मिल जाएगा एलईडी में। सी शेप में डीआरएल और, और इंडिकेटर दोनों आपको मिलेगा। फ्रंट पार्किंग सेंसर गाड़ी में आ जाता है आपका। और यहाँ पे आप देख सकते हैं रेडार देख सकते हैं, एडास का रेडार आपको नीचे की तरफ देखने के लिए मिल जाता है। ऊपर की तरफ आपको जो है फ्रंट कैमरा मिल जाता है 360 डिग्री कैमरे के लिए। और इस तरफ महिंद्रा का twin speak logo, piano black finish में आपको ग्रिल देखने के लिए मिल जाती है। ये आप चेकआउट कर सकते हैं। गाड़ी में आपको रेन सेंसिंग वाइपर भी मिल जाएगा, ये बहुत अच्छा लगा मुझे। Rain sensing wiper, auto wipers यहाँ पे आपको मिल जाता है। ऊपर की तरफ आपको एडास का कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आइए अब आपको इसका इंजन दिखाते हैं। टर्बो चार्ज इंजन ये वेरिएंट है, तो टर्बो चार्ज इंजन मैं आपको दिखाता हूँ। आइए इसका हुड ओपन करते हैं और आपको इंजन हुड दिखाते हैं। तो इंजन हुड खोलना काफ़ी ईजी, यहाँ से एक नॉब दिया रहेगा, इसको खींचेंगे तो आपका इंजन हुड ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंजन यहाँ पे आपको जो मिल जाता है one one nine seven C C, one point two litre inline four cylinder turbo charge intercooled gasoline direct injection T G D I engine मिल जाता है, जो कि पावर निकालेगा 128 हॉर्स पावर और 230 एन एम का आपको टॉर्क मिल जाएगा। सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड आपको जो है ऑटो शिफ्ट का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। माइलेज बहुत अच्छा है, माइलेज आपको 20 का माइलेज आपको जो है मिल जाएगा मैनुअल में, और ऑटोमेटिक में आपको जो है 18 का माइलेज देखने के लिए मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और इसका T C M P F I engine भी आपको मिल जाएगा, नॉर्मल नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन, उसकी 110 हॉर्स पावर रहेगी, 200 एन एम का टॉर्क मिलेगा आपको। और डीजल में अगर आप लेना चाहते हैं तो डीजल में भी आपको ये ऑप्शन मिल जाता है एक सेवन एल में।
और ये आप देख सकते हो ऊपर की तरफ इंसुलेशन वगैरह आपको मिल जाती है, ये सब देख सकते हैं ऊपर की तरफ। और चारों इंडिकेटर इसके ऑन हो जाते हैं। आप महिंद्रा की कोई भी गाड़ी लीजिए, हुड ओपन करेंगे आपका चारों इंडिकेटर ऑन हो जाएगा। ये एक सेफ्टी फीचर है। आइए चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो डायमेंशन वगैरह वो अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। गाड़ी में आपको 201 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। यहाँ पे फेंडर पे आप चेक करेंगे ना, यहाँ पे टी जी डी I automatic की ब्रांडिंग मिलेगी। ये टर्बो चार्ज या देख सकते हैं, टर्बो चार्ज वाला वेरिएंट है। ओ आर वी एम की बात कर लेते हैं तो, तो electrically adjustable, electrically foldable O R V M, L E D turn indicator और कैमरा भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर वाला कैमरा भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। ये आपका देख सकते हैं यहाँ पे आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे ऑल फोर डिस्क ब्रेक के साथ। प्रोफाइल आपको 215, 55 आर 17 इंचेस के मिल जाएंगे। काफ़ी ज़बरदस्त है। पीछे आपको भी, पीछे आपको twist beam suspension with coil spring मिल जाता है और फ्रंट में आपको MacPherson strut with coil spring वाले सस्पेंशन मिल जाते हैं। गाड़ी में 42 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी वगैरह ये आ जाती है। क्लैडिंग वगैरह यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी लगती है क्लैडिंग। सिट्राइन येलो कलर है, ऊपर की तरफ देख सकते हैं कुछ यहाँ पे फिनिश मिलेगी। रूफ रेल्स आपको पियानो ब्लैक फिनिश में देखने को मिलेगी। ये पोर्शन आपको पियानो ब्लैक फिनिश में मिलेगा। स्पॉइलर वगैरह आप चेकआउट कर सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगता है ये ब्लैक कलर में। और एंटीना आप देख सकते हैं यहाँ पे एंटीना वगैरह, स्काई रूफ यहाँ पे आपको मिल जाती है। इस top of the line variant में आपको स्काई रूफ भी देखने के लिए मिल जाती है। ये होगी इसकी बात। आइए इसकी रियर प्रोफाइल की तरफ चलते हैं। तो रियर प्रोफाइल देखते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगती है। यहाँ पे आपको connected infinity LED tail lamps मिल जाते हैं जो कि एम एक्स थ्री प्रो से आना स्टार्ट हो जाते हैं। ये देख सकते हैं कनेक्टेड एलईडी टेल लैम्प्स है जो कि रात के टाइम में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं भाई। बहुत ही डिमांड है इस गाड़ी की। एक सेवन एल है, बुकिंग काफ़ी तगड़ी चल रही है इसकी और डिलीवरी भी इसकी स्टार्ट हो गई है। टेल लैम्प्स वगैरह चेकआउट कर सकते हैं। XUV 3XO की बैजिंग और यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्विन स्पीक लोगो आप चेकआउट कर सकते हैं। कैमरा यहाँ पे रिवर्स सेंसर देख सकते हैं, reverse parking sensor, reverse camera वगैरह चेकआउट कर सकते हैं आप यहाँ पे। और रिफ्लेक्टर देख सकते हैं, स्किड प्लेट काफ़ी अच्छी दी गई है, नीचे की तरफ सिल्वर सिल्वर कलर की स्किड प्लेट वगैरह ये सब आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो रियर वाइपर यहाँ पे आप देख सकते हैं, डिफॉगर देख सकते हैं, हाई माउंट स्टॉप लैम्प देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो ये हो गई इसकी बात। और ये एंटीना वगैरह यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं। तो अब इसकी बूट खोलने की बात हुई तो स्पॉइलर देख सकते हैं, स्पॉइलर भी काफ़ी स्पोर्टी लगता है। अब चलते हैं इसके बूट खोलते हैं, इसका बूट ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पे बूट ओपन करेंगे तो काफ़ी अच्छा 364 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। देखिए यहाँ पे मैंने जो है पूरा सामान वगैरह रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लगेज के लिए पूरा सूटकेस रखा हुआ है, चार सूटकेस आप इजीली रख सकते हैं। देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त 364 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा। और इसका तरफ आपको सबवूफर मिल जाएगा, हार्मन कार्डन का सेवन स्पीकर का म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है top model में। बूट लैंप आपको यहाँ पे मिल जाएगा और साथ ही साथ फाइव के जी का हुक नीचे की तरफ और सेवन के जी का हुक आपको ऊपर की तरफ मिलेगा दोनों साइड पे। और ये देख सकते हैं सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है top of the line variant में। और ये यहाँ पे स्पेयर टायर की बात करें तो सिक्सटीन इंचेस का आपको स्पेयर टायर देखने के लिए मिल जाते हैं। ये होगी इसकी बात। इंटीरियर देख सकते हैं कुछ ऐसा दिखता है, काफ़ी प्रीमियम इंटीरियर है। आप चलते हैं इसके इंटीरियर की तरफ, इंटीरियर में चल के बात करेंगे। आइए इसका ड्राइवर साइड का डोर ओपन करके देखते हैं। रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएगा आपको, डोर ट्रिम्स कुछ ऐसी दिखती है यहाँ पे आप देख सकते हैं।
डोर ट्रिम्स कुछ ऐसी दिखती हैं और रिफ्लेक्टर यहाँ पे आपको मिल जाएगा डोर पे नीचे की तरफ, देख सकते हैं यहाँ पे आप। और यहाँ पे बॉटल होल्डर वगैरह चेकआउट कर सकते हैं। और ऊपर की तरफ आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं ऑल फोर पावर विंडोज़ मिल जाती है आपको। Driver side auto up, auto down, anti pinch के साथ, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM वगैरह ये सब आपको देखने के लिए मिल जाता है। और सॉफ्ट टच आपको यहाँ पे डोर ट्रिम्स मिलेगा, ये आपका लेदर का सॉफ्ट टच है, यहाँ पे आपको top model में इसे मिल जाता है। इनसाइड डोर हैंडल चेकआउट कर सकते हैं। सेवन स्पीकर का जो है हरमन कार्डन का म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है। टायर प्रेशर इन्फॉर्मेशन, ये कितनी हवा भरवानी है यहाँ पे पूरा मेंशन किया गया है। हाइट एडजस्ट करने के लिए सीट दी गई है, रिक्लाइन करने के लिए सीट दी गई है। लेदर सीट आती है व्हाइट कलर का। यहाँ पे आपको जो है कॉम्बिनेशन कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Hill descent control, idle start stop, front parking sensor on off और हेडलाइट लेवलर का बटन यहाँ पे दिया गया है। ये होगी इसकी बात। अब चलते हैं इसकी इंटीरियर की तरफ, इंटीरियर में चल के बात करेंगे।
सो गाइस फाइनली इंटीरियर में आ चुके हैं Mahindra XUV 3XO AX7L, जैसे कि आप देख सकते हो top of the line variant है, काफ़ी ज़बरदस्त है। तो यहाँ पे देख सकते हैं टर्बो में है, ये ऑटोमेटिक है। बाकी यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, लेदर में स्टीयरिंग व्हील यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। सॉफ्ट टच यहाँ पे आपको जो है डोर ट्रिम्स पे देखने को मिलेगा और डैशबोर्ड पे आपको जो है सॉफ्ट टच देखने को मिलेगा इस टॉप ऑफ द लाइन वाले वेरिएंट में। AX7L है ये। और साथ ही साथ चेकआउट कर देते हैं इंफोटेनमेंट कंट्रोल, और ये आपका जो है ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑडियो कंट्रोल यहाँ पे आपको मिल जाएगा, steering mounted control, cruise control वगैरह, ये आपका जो है इंफोटेनमेंट का कंट्रोल, ये सब आपको देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं बात कर लेते हैं ऑटो हेडलैम्प्स वगैरह, और यहाँ पे आपको जो है वाइपर वगैरह ये सब देखने को मिल जाएगा। Engine start stop button, steering की एडजस्टमेंट सिर्फ और सिर्फ आपको टिल्ट मिलती है, टेलीस्कोपिक नहीं मिलती। आइए इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ देखें तो यहाँ पे 10.25 इंचेस का ट्विन HD infotainment system मिल जाएगा। यहाँ पे आपको नेविगेशन भी शो करेगा, जैसे कि आप देख सकते हो, देख सकते हैं यहाँ पे navigation, time, outside temperature, gear position indicator, drive modes, steering modes और कई सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको लेवल टू एडैस आ जाता है। एडैस के फीचर्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, ये आप चेकआउट कर सकते हैं। कई सारे फीचर्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ड्राइवर असिस्ट, डिस्प्ले लेआउट, अपना लेआउट को जो है चेंज कर सकते हैं। सेटिंग वगैरह देख सकते हैं, अलर्ट हिस्ट्री देख सकते हैं, ड्राइव इन्फो देख सकते हैं, फ्यूल इन्फो देख सकते हैं, व्हीकल इन्फो, नेविगेशन, ये सब आपको देखने के लिए मिलेगा। डोर हज़ार वार्निंग भी मिलेगी, पीछे आपका जो है टेलगेट ओपन है वो भी आपको यहाँ पे शो करेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कई सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ड्राइव मोड्स यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको ड्राइव मोड्स मिल जाता है, ये आप देख सकते हैं जिप जैप जूम, यहाँ पे तीन ड्राइव मोड्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और स्टीयरिंग मोड भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो ये सारी, ये देखिए जिप मोड एक्टिवेटेड यहाँ पे दिख लिख के आ रहा है। बाकी कई सारी इन्फॉर्मेशन है, नेविगेशन वगैरह बहुत ही ज़बरदस्त चलता है। और व्हीकल ड्राइव असिस्ट पे जाएंगे, यहाँ पे लेआउट वगैरह भी चेंज कर सकते हैं आप, ये देख सकते हैं नॉर्मल इन्फॉर्मेशन और मिनिमल, ये सब आप चेंज कर सकते हैं। और ये सेटिंग में जाएंगे तो सेटिंग में कई सारी आपको जो है सेटिंग वगैरह, ड्राइवर असिस्टेंस, ठीक है, ये आपका एडास का हो गया है, A F E to auto reset, blind view monitor भी आता है, टी पी एम एस और टायर फिल असिस्ट, साउंड और ये सब देख सकते हैं, कई सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। ब्लाइंड व्यू मॉनिटर आता है, जिस तरफ आप इंडिकेटर देंगे उस तरफ आपका जो है ये कैमरा ऑन हो जाएगा और इस तरफ देंगे तो इस तरफ का जी राइट साइड का जो है ओ आर वी एम का जो कैमरा है वो आपको जो है ऑन यहाँ पे दिखेगा। ये ब्लाइंड व्यू मॉनिटर है, तो ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। 360 डिग्री कैमरा वगैरह सब आ जाता है इसमें। और साथ ही साथ यहाँ पे 10.25 इंचेस का एच डी इंफोटेनमेंट सिस्टम आ जाता है जो कि आपका सपोर्ट करेगा। तो इंफोटेनमेंट क्लस्टर आएगा, build in build in Amazon Alexa, wireless Android Auto, Apple CarPlay, online navigation, USB, ticket tape, just dial, India Today, weather update, traveller explorer, FM radio, ये सब आपका जो है यहाँ पे चलेगा। और ऐप्स वगैरह देख सकते हैं, climate, connected apps, document, download manager, drive profile, map my India, ये सब आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी ऊपर road side assistant, valet mode, notification, radio, USB, Bluetooth, ये सब आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी स्मूथ रिस्पॉन्स है भाई, ज़बरदस्त रिस्पॉन्स है। आप इसकी बुकिंग बहुत तगड़ी चल रही है भाई, बहुत ही डिमांड में है ये गाड़ी। Top model में आप लेना चाहेंगे तो 360 डिग्री कैमरा, एडास ओडास ये सब आपको मिलेगा। अगर आप इसका वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट उठाना चाहते हैं तो आप ए एक्स फाइव पे जा सकते हैं। तो ये होगी इसकी बात। बाकी मैंने सारे ऐप्स वगैरह तो दिखा दिए। और सेटिंग वगैरह पे आप जाएंगे तो सेटिंग वगैरह पे आपको सेम वही पूरी setting, general, display, date, time, audio, phone, ये सब की आपको सेटिंग वगैरह ये सब देखने के लिए मिल जाती है। ओवरऑल यहाँ पे एसी वेंट्स देख सकते हैं, ये आपका इंफोटेनमेंट का कंट्रोल, डुअल जोन गाड़ी में एसी आ जाती है, चेकआउट कर सकते हैं, पूरा डुअल जोन मिल जाता है, fully automatic, drive mode, traction control, hazard lamp और पैसेंजर एयरबैग ऑन ऑफ और रियर डिफॉगर के लिए ये आपको दिया गया है। और यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे 65 वाट का जो है यूएसबी टाइप सी पोर्ट और एक ए पोर्ट यहाँ पे आपको मिलेगा और वायरलेस चार्जिंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। ये आपका ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, यहाँ पे देख सकते हैं टर्बो में ये वेरिएंट खड़ा हुआ है। यहाँ पे आपको दो पेट्रोल इंजन और एक डीजल इंजन का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। Electronic parking brake, auto hold, ये काफ़ी अच्छा लगा। और की आप देख सकते हैं सेम की आपको मिलेगी, दोनों में आपको जो है बटन वाली की मिलेगी। लॉक अनलॉक इसको प्रेस करेंगे आपका बूट ओपन हो जाएगा। बाकी लेदर सीट आपको कैसी लग रही है, व्हाइट कलर, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाइट एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे सीट बेल्ट एडजस्ट कर सकते हैं हाइट, ये बेस वेरिएंट से स्टैंडर्ड है, 6 एयर बैग गाड़ी में आ जाते हैं। एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी सी स्पेस आर्म रेस्ट पे और कूल्ड ग्लव बॉक्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा, लाइटनिंग के साथ कूल्ड ग्लव बॉक्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और सॉफ्ट टच यहाँ पे आपको जो है डोर ट्रिम से मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं कुछ यहाँ पे पैटर्न मिल जाएंगे जो कि काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। और इस तरफ ऊपर की तरफ चलेंगे कोई भी वैनिटी वगैरह नहीं मिलता। यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे लाइट मिल जाती है वाइट कलर में इस तरफ। और जो सबसे अच्छा फीचर्स है यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सनरूफ मिल जाती है, ये आप चेकआउट कर सकते हैं। स्काई सनरूफ है जिसकी लेंथ है, लेंथ मैं आपको बता देता हूँ 940 एम एम लेंथ है और 870 एम एम विथ है। ये सनरूफ की, ये स्काई सनरूफ है जैसे कि आप देख सकते हो। ये पूरा आप ओपन कर सकते हो, ये अब मैं करके दिखा दूंगा, ये देख सकते हैं।
तो ये पूरी की पूरी पीछे आपकी जो है ये चली जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर्स है ये। सनरूफ आप चेकआउट कर सकते हैं, स्काई सनरूफ यहाँ पे आपको मिल जाती है। तो ये होगी इसकी बात। बाकी ये आप पूरा पीछे तक ये पूरी चली जाती है। यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं सनरूफ वगैरह और लाइट वगैरह यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, ग्रैब हैंडल वगैरह यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं। ये होगी इसकी बात। बाकी सेफ्टी फीचर्स की बात करें, thirty five standard safety feature आ जाते हैं। सिक्स एयरबैग आपको स्टैंडर्ड मिलेंगे, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी को control, ISOFIX, reverse parking sensor, front parking sensor, seat belt reminders आपको सारे के सारे यहाँ पे शो करेंगे। आगे वालों का पीछे वालों का सारा सीट बेल्ट रिमाइंडर शो करेगा, किसने पहना है किसने नहीं पहना। थ्री पॉइंट सीट बेल्ट आ जाते हैं, टीपीएमएस आ जाता है, electronic parking brake with auto hold, auto dimming IRVM यहाँ पे आपको मिल जाएगा। देख सकते हैं ऑटो डिमिंग आईआरवीएम, बेजललेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे कई सारे अच्छे hill hold control, hill descent control, brake disc wiping जैसे फीचर्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। सो, ये होगी सेफ्टी फीचर्स के बाद। अब इसमें लेवल टू एडास आ जाता है। लेवल टू एडास में टेन फीचर्स मिल जाते हैं। Adaptive cruise control, auto emergency braking, forward collision warning, auto emergency braking, traffic sign recognition और कई सारे आपको फीचर्स मिल जाते हैं। वो अपनी स्क्रीन वगैरह पे देख सकते हैं। और इसमें अमेजॉन भी आता जाता है, देख सकते हैं अमेजॉन इनबिल्ड एलेक्सा। तो ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। तो यहाँ पे ये सब सारे फीचर्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं इस three X U V X U V three X O के top of the line variant में एक्स सेवन एल में। तो ये हो गई इसकी बात। top model में आपको जो है ए एक्स फाइव में भी आपको जो है एक्स फाइव एल में आपको एडास देखने को मिलेगा और एक्स सेवन एल में आपको जो है एडास देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये हो गया इसका पूरा इंटीरियर। I hope मैंने सारी चीज़ फ्रंट की कवर कर दी है, जैसे कि आप देख सकते हो व्हाइट कलर और ब्लैक कलर में कॉम्बिनेशन का यहाँ पे आपको मिलेगा। बाकी ये था इसका फीचर्स वगैरह। और बाकी देख सकते हैं प्राइस, ओ, प्राइस लिस्ट अगर बात करें तो प्राइस लिस्ट वगैरह वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इस एक सेवन एल में और एक सेवन में क्या क्या डिफरेंस है पूरी लिस्ट आप वो भी देख सकते हैं। तो ये होगी इसके बाद। आप चलते हैं इसके बैक सीट पे बैठ के बात करेंगे, इसके कंफर्ट लेवल के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे बहुत कुछ। Let's go back. So finally back seat पे आ चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हो डैशबोर्ड वगैरह कुछ ऐसा दिखता है इसमें। गाड़ी में आपको तीन साल या फिर अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है, थ्री थ्री इयर्स का आपको फ्री रोड साइड असिस्टेंस मिल जाता है। गाड़ी में आपको स्पीकर जो मिलेगा हार्मन कार्डन का म्यूजिक सिस्टम मिलेगा जो कि बहुत ही तगड़ा बजता है। अगर आपको सुनना है तो आप जो है मेरे इंस्टाग्राम पे जो है जाके जो है चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने जो है इसकी वीडियो बनाई है। बाकी रियर एसी वेंट्स वगैरह आपको मिल ही जाते हैं, टाइप सी का पोर्ट और एक ट्वेल्व वोल्ट का port, one twenty port, one twenty watt का जो है यहाँ पे आपको मिल जाता है। हम्प काफ़ी कम दिया गया है। ये वाइट सीट है, आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है ट्विन ग्लास होल्डर के साथ, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट मिल जाती है।
आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पे आपको तीनों के तीनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह ये सब देखने के लिए मिलेंगे। S R S air bag की बैजिंग, ग्रैब हैंडल देख सकते हैं विथ कोट हुक, यहाँ पे लाइट आपको मिलेगी, यहाँ पे भी आपको लाइट मिल जाएगी वाइट कलर में। ग्रैब हैंडल यहाँ पे आपको मिलेगी, कोट हुक ये भी मिलेगा। ये स्काई रूफ है, देख सकते हैं बहुत ही जल्दी ये आपको जो है नेक्सॉन में भी देखने को मिलेगी, टाटा नेक्सॉन में ये स्काई रूफ। तो सनरूफ की लेंथ जो है nine fifty M, nine forty M M length है और eight seventy M M width है। तो ये सनरूफ है। बाकी इसके जो है एम एक्स थ्री प्रो वाले वेरिएंट में आपको जो है छोटी वाली सनरूफ मिल जाती है। तो ये होगी इसकी बात। I think मैंने सारी चीज़ Top model में कवर कर दी है। तो इसका थाई सपोर्ट वगैरह भी काफ़ी ठीक ठाक है। पीछे की तरफ आपको जो है थोड़ी सी मैगजीन होल्डर यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ पे भी मैगजीन होल्डर वगैरह ये सब आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी Mahindra XUV 3XO top of the line variant AX7L। तो कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।